हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में कुछ चीज़ें हैं इस Relationship में या फिर कुछ के लिए उनके Partner की हो सकती हैं जो आपको ठीक नहीं लग रही हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई ये फेयर नहीं है, ये ठीक नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी कहीं आप अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, कहीं आप इन चीज़ों को नहीं कन्फ्रंट कर रहे हैं। यहाँ पे रनिंग का कार्ड कहता है कि आप इन सब चीज़ों से भागते हुए दिख रहे हैं। एंड स्पेशल टू मी का कार्ड कहता है हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner बहुत आपके लिए स्पेशल हैं और कभी-कभी क्या होता है ना कि हमारे अंदर एक फियर आ जाता है, कहीं वो हमसे नाराज़ ना हो जाएं, कहीं वो Relationship ना एंड कर दें या फिर लड़ाई ना हो, इसी वजह से हम चीज़ों को लेकर चुप हो जाते हैं। और जब हम ऐसा कर रहे होते हैं एक्चुअली में एक टेम्प्रेरी गेन हमारे को हो रहा होता है, कहीं टेम्प्रेरीली चीज़ें ख़राब नहीं हो रही होती, लेकिन अंदर खाते कहीं Relationship बहुत ख़राब हो रहा होता है। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई भी चीज़ ठीक नहीं लग रही है, ज़रूर प्यार मोहब्बत से उसको कन्फ्रंट करें, कहीं आप उन चीज़ों को अवॉइड ना करें, कहीं आप उन चीज़ों को इग्नोर ना करें। और यहाँ पे देखिए जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप थोड़े से या फिर कुछ Pisces के लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आप खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल हो रहे हैं और एट टाइम्स you know जब Partner के लिए बहुत फीलिंग्स होती हैं, प्यार होता है, तो हमारे को अगर जब कोई बात ठीक नहीं लग रही होती हम खुद को ही डाउट करने लगते हैं, शायद मैं ही ना बहुत सेंसिटिव हूँ, शायद मैं ही ना बहुत जल्दी बुरा मान जाता हूँ, बुरा मान जाती हूँ। तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं और शायद you know reality में कोई इतनी बड़ी बात है नहीं, लेकिन आपको चीज़ें बुरी लग रही हैं। अभी हम आपके Partner के कार्ड्स देखेंगे, अगस्त मंथ की एनर्जीज देखेंगे तो पिक्चर ज़्यादा क्लियर होगी कि एक्चुअली इस Relationship में क्या हो रहा है। लेकिन फ़िलहाल के लिए सिर्फ आपकी एनर्जीज देखें तो या तो आप खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं या Partner को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। कुछ डिसीजंस लेने की ज़रूरत है।
आप नहीं ले पा रहे हैं और बहुत स्टक आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाहते हैं, आप कर ही नहीं पा रहे हैं। एंड एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक कन्फ्यूजन, हेल्पलेस वाली फीलिंग आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, हेल्पलेस को सुन के आपने परेशान नहीं होना, इनफैक्ट आपने थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को ऑब्जर्व करना है, रियलाइज़ करना है कि भाई ये हेल्पलेस वाली फीलिंग क्यों आ रही है, कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। कितनी बारी मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ ना, मैम आपने रीडिंग बड़ी नेगेटिव करी, मैम आप हमेशा गलत बोलते हो। देखिए, जो कार्ड्स आए हैं मुझे वैसे ही उनको रीड करना है और मैंने हमेशा कहा है कि अगर आप टैरो को एज गाइडेंस लेते हैं, टैरो से एडवाइस लेते हैं, तो आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। और इस रीडिंग को आपने हमेशा हमेशा इसी नज़रिए से देखना है कि भाई कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जिनको आप नहीं चेंज कर सकते, उनके लिए एक्सेप्टेंस ले आएँ, जो चेंज कर सकते हैं उनको चेंज कर लें। तो यहाँ पर देखिए, अब हो सकता है कि बहुत सारे Pisces देखें, एट ऑफ सोर्ड्स, भाई हमारे हाथ बंधे हुए हैं, आंखों में पट्टी है, तो ये इसलिए है क्योंकि कोई चीज़ है जिसको आप अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं। सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी, बट ट्रस्ट मी, इसको आप बदल सकते हैं। और टैरो एनर्जीज पे बेस्ड होता है और हमेशा टैरो में हम यही कहते हैं कि जो आप आज कर रहे हैं ना, उसकी वजह से फ्यूचर में चीज़ें हो रही हैं। और अगर आपको दिख रहा है कि फ्यूचर में प्रॉब्लम है या जो आप चाह रहे हैं वो नहीं हो रहा, तो आप प्रेजेंट जो कर रहे हैं उनको चेंज करके फ्यूचर को भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको यही कहूँगी, परेशान ना हो नेगेटिव कार्ड देखकर, बल्कि you know आप देखें कि क्यों ये हो रहा है, कैसे आप इसको बेहतर कर सकते हैं। बोथ एक्टिंग लाइक ब्रैट्स का कार्ड कहता है हो सकता है कि एंड अगस्त में आपका भी बिहेवियर, एटीट्यूड Partner के साथ ख़राब हो रहा है। और देखिए, जब हम रॉन्ग चीज़ों को बर्दाश्त करते हैं या फिर उनके लिए स्टैंड नहीं लेते हैं तो वो हमारे अंदर भरता जाता है, गुस्सा भरता जाता है और फिर एक पॉइंट आता है कि हम उस गुस्से को नहीं कंटेन कर पाते हैं, फिर हमारे एटीट्यूड बिहेवियर में चीज़ें आनी शुरू हो जाती हैं। और मुझे लगता है कि वो एटीट्यूड बिहेवियर में आए इससे पहले ही आप उसको ठीक कर लें। एक इंग्लिश में कहावत है, stitch in time saves nine. तो जब पहली बारी Partner की कोई बात नहीं अच्छी लगी, नहीं ठीक लगी, बहुत प्यार मोहब्बत से कन्वे करें, स्टैंड लें और उनको बोलें कि भाई ये चीज़ आप नहीं टॉलरेट करेंगे। अब देखिए, मैंने बहुत ही एक जनरल लेवल पे कहा है, फिर से कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टू ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि बहुत in and out, up and down वाली उनकी एनर्जीज हो रही हैं, यानी कि कभी कुछ कभी कुछ, कभी बहुत प्यार मोहब्बत से बात कर रहे हैं, बहुत इंटरेस्टेड दिख रहे हैं, कभी आपको ऐसे लगेगा कि भाई पता नहीं इनके मन में फीलिंग है या नहीं है। मैं आपको बहुत ही एक जेनरिक चीज़ बता रही हूँ, ये जनरल रीडिंग है, सब Pisces के Partner के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा।
कुछ के लिए हो सकता है कभी एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कभी नहीं ले रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है डिसीजन चॉइस लेनी है, हाँ ना में ही रहते हुए दिख रहे हैं, एक चीज़ पे अपना मन ही नहीं बना पा रहे हैं। अगेन जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, सब Pisces के Partner के लिए डिफरेंट एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ऑपोजिट अट्रैक्ट का कार्ड देखिए एक दो चीज़ें कहता है, या तो आपके लिए बहुत एक अट्रैक्शन वो महसूस कर रहे हैं मन ही मन, या फिर कोई उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है आपके अलावा, या वो किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं आपके अलावा। अब देखिए यहाँ पर सिर्फ ऑपोजिट्स अट्रैक्ट लिखा हुआ है, कहीं पे भी ये नहीं लिखा कि उनका कहीं किसी और के साथ अफेयर चल रहा है या फिर वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं या वो Relationship में है। No, I am not saying all this. मैं सिर्फ और सिर्फ ये कह रही हूँ कि एक मन में अट्रैक्शन या तो आप ही के लिए बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल पे उतना उनकी एनर्जी से, एक्शन से जाहिर नहीं हो रहा है, आपको पता नहीं लग रहा है, या फिर you know मन ही मन किसी और के लिए एक अट्रैक्शन वो महसूस कर रहे हैं। और कहीं मिड अगस्त के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, कोई भी रीज़न हो सकता है, उतने एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं। डीपर लेवल के लिए चीटिंग का कार्ड कहता है शायद उनको ये लग रहा है कि कहीं भी उनसे कुछ गलत ना हो जाए, या फिर देखिए चीटिंग सिर्फ लव ट्रायंगल नहीं होता है, थर्ड पार्टी नहीं होता है। अगर आपने अपने Partner से झूठ बोला, ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी, या फिर उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने आपसे झूठ बोला, ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी, तो ये भी चीटिंग होती है। तो किसी भी लेवल पे एक चीटिंग सी वो महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी सब Pisces के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि उन्होंने आपसे कोई बात छुपाई या फिर एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी और ये चीज़ उनको हर्ट कर रही है, उनको बुरी लग रही है, और इसीलिए जैसे होता है ना कि वो फेस नहीं कर पा रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा बैक सीट ले रहे हैं। कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से उन्हें लग रहा है कि भाई आपने कुछ गलत किया, आपने कुछ ठीक नहीं किया। और देखिए आपके लिए भी यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो आपके लिए भी यही चीज़ एप्लीकेबल होगी कि या तो आप फेयर नहीं रहे और इस चीज़ को लेकर एक मलाल, एक रंजिश या एक दुख आपको लग रहा है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि Partner आपके साथ फेयर नहीं है, Partner कहीं you know आपके साथ जस्टिस नहीं कर रहे हैं और उस चीज़ को लेकर थोड़ा सा आप परेशान हो रहे हैं। फिर से ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। लेकिन देखिए यहाँ पर चीटिंग का कार्ड है, फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, अगस्त मंथ की एनर्जीज के लिए कॉट का कार्ड है। कॉट का मतलब पकड़ना है। यहाँ पर फिर से मैं कहूँगी झूठ पकड़ना हो सकता है, फ्लर्ट करते हुए पकड़ना हो सकता है। आपके Partner के लिए ऑपोजिट्स अट्रैक्ट का भी कार्ड है, ये आपके Partner के लिए है। तो किसी की तरफ वो अट्रैक्ट हो रहे हैं, उस चीज़ को पकड़ा, तो कोई भी चीज़ हो सकती है। तो यहाँ पे ना कुछ इश्यूज, कुछ मसले छोटे मोटे रहते हुए दिख रहे हैं।
इट्स नॉट जस्ट कि झूठ बोलने की वजह से अनफेयर एनर्जीज हैं, इससे थोड़ा सा बड़े बड़ी चीज़ रहती हुई दिख रही है। और एंड अगस्त के लिए the moon and do not disturb के कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner को एक फियर हो रहा है, एक इनसिक्योरिटी हो रही है और कहीं बहुत एक फियर भी रह रहा है, कहीं कंफ्यूज हो रहे हैं बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर, क्लैरिटी नहीं है, उनको समझ में नहीं आ रहा कि वो इस सिचुएशन में क्या करें। और इसीलिए फिर से यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब का कार्ड कहता है कि शायद उन्होंने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया। अब कमरे में बंद कर लिया का मतलब ये नहीं कि लिटरली कमरे में बंद कर लिया, यानी कि वो उतने एक्शन नहीं ले रहे, इनिशिएटिव नहीं ले रहे, विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं, अपनी तरफ से थोड़ा सा you know इतने एक्टिव नहीं दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो सबसे पहला कार्ड यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स है और ये कार्ड कहता है कि बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो रहे हैं, कहीं मूड स्विंग्स हो रहे हैं, थोड़ा सा इमोशनली लो भी हो सकता है फील कर रहे हैं। डिवाइन गाइडेंस का कार्ड कहता है या तो किसी से गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं। यहाँ पे कुछ के लिए हो सकता है Pisces आप या आपके Partner प्रोफेशनल एडवाइस या प्रोफेशनल गाइडेंस ले रहे हैं। कहीं मिड अगस्त के लिए यहाँ पे कॉट का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन को पकड़ा है या फिर खुद को भी पकड़ा। कई बारी हम ही नहीं अवेयर होते हैं कि हम ठीक नहीं कर रहे हैं, हम गलत कर रहे हैं, तो या तो खुद से लेकर एक रियलाइजेशन हुई कि भाई ये ठीक नहीं है, इस चीज़ को सुधारना चाहिए, या फिर आपने अपने Partner को किसी चीज़ को करते हुए पकड़ा या आपके Partner ने आपको पकड़ा। फिर से यहाँ पे क्लियर कर दूँ, झूठ बोलते हुए पकड़ा, फ्लर्ट करते हुए पकड़ा, किसी में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हुए पकड़ा। इक्का दुक्का लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि किसी के साथ फिजिकल इंटीमेसी करते हुए पकड़ा, इक्का दुक्का, बहुत कम लोगों के लिए बोल रही हूँ। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, लेकिन किसी चीज़ को लेकर आपने Partner को या Partner ने आपको पकड़ा, और कहीं देखिए ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी हो सकता है, क्योंकि इसके बाद एक क्लैरिटी आप दोनों को ही अपने अपने लेवल पर आई होगी, इसके बाद थोड़ी सी उम्मीद जागी होगी, जो भी आप चाह रहे हैं आपको ऐसा लगा होगा कि अब शायद ये अचीव कर सकते हैं। एंड सरफेस लेवल के लिए देखिए कहीं एंड अगस्त में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस चीज़ को इम्प्रूव भी करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए आप दोनों की ही कार्ड्स हैं जहाँ पे आप लोग उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, तो हो सकता है कि सोच ज़्यादा रहे हैं कि भाई कैसे चीज़ों को बेहतर करें, कैसे you know reconcile करें जो भी इश्यूज हो रहे हैं, कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करें। लेकिन डीपर लेवल के लिए स्ट्रेस का कार्ड कहता है कि टेंशन हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, और इसीलिए शायद सोच तो रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए अगर आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ कि एक क्लैरिटी लाना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपके लिए मैं देखूं तो Pisces, आप भागें ना किसी भी सिचुएशन से, आप अपफ्रंट होके उसको डील करें एंड बहुत क्रिटिकल जजमेंटल ना हो। जिस चीज़ को एंड करने की ज़रूरत है उसको एंड करें, जो शुरू करने की ज़रूरत है उसको शुरू करें, डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है उसको ज़रूर लें। Partner को तो देखिए हम कुछ कह नहीं सकते हैं, हम अपने आप को ही सुधार सकते हैं। एंड ट्रस्ट मी, जब हम खुद के अंदर चेंजेस लाते हैं तो Partner के अंदर भी चेंजेस आते हैं और Relationship बेहतर होता है। और you know, अगर आपको लगता है कि छोटी-मोटी सी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, तो अपना स्टैंड लेके बहुत क्लियरली कम्युनिकेट करके आप चीज़ों को आगे बढ़ाएं। और अगर आपको लगता है कि बहुत बड़ी बात है भाई, नहीं आप फॉरगिव कर सकते हैं, तो Relationship को एंड करें। खाम खा घसीटने की या फिर खाम खा चीज़ों को आगे लेकर जाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो जो भी आप चाह रहे हैं ना, आप सिर्फ सोचें ना, उसके लिए एक्शन लें, उन उसके लिए इनिशिएटिव लें। कहते हैं हिंदी में चिंता चिता के समान होती है, चिंता करने से कुछ भी नहीं इम्प्रूव होता है। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेस, स्ट्रेसफुल का कार्ड कहता है कि आप शायद परेशान होते जा रहे हैं और इसी वजह से आप कुछ कर नहीं रहे हैं। तो आप चिंता ना करें, आप स्ट्रेस ना अपने आप को होने दें, स्ट्रेसफुल ना अपने आप को होने दें। जो भी प्रॉब्लम है उसका क्या सल्यूशन है, उसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, उस पर फोकस करके उसको सॉल्व करेंगे तो फिर आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को भी बेहतर करेंगे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।